हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल best Notes Tutorial में। मैं मनवर सिंह लाया हूँ 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज जो काफ़ी एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज का जो वीडियो है वह उत्तराखंड के नदियों से रिलेटेड है, तो आइए शुरू करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है, कोसी नदी कहाँ से निकलती है? Option A Kausani, option B Yamuna एवं काली, ऑप्शन सी पश्चिमी धौली गंगा, ऑप्शन डी सप्त सामुद्रिक स्रोत। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कौसानी। कोसी नदी कौसानी के पहाड़ियों पर स्थित धार पानी धार से निकलती है और रामगंगा के ठीक पूर्व उसके समानांतर अल्मोड़ा, नैनीताल व उधम सिंह नगर में एक सौ अड़सठ किलोमीटर बहने के बाद उधम सिंह नगर के सुल्तानपुर राज्य से बाहर हो जाती है। तो अगला प्रश्न है, वह कौन सी नदी है जो दूधातोली श्रृंखला के पूर्वी ढाल से निकलकर 155 किलोमीटर बहने के बाद राज्य से बाहर हो जाती है? Option A Ramganga, option B Mandakini, option C Lakshman Ganga, option D Dhauli Ganga. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए रामगंगा। यह नदी पौड़ी, चमोली तथा अल्मोड़ा में फैले दूधातोली श्रेणी के पूर्वी ढाल से निकली है। चमोली, अल्मोड़ा तथा पौड़ी में 155 किलोमीटर बहने के बाद यह राज्य से बाहर हो जाती है। फिर यह उत्तर प्रदेश में कन्नौज के पास गंगा में मिल जाती है। इसकी सहायक नदियां हैं बिरमा, गागस, विनो आदि। अगला प्रश्न है, फूलों की घाटी में बहने वाली म्यूंडार यानी कि पुष्पावती नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शन ए शिवलिंग शिखर से, ऑप्शन बी पुष्पतोया ताल से, ऑप्शन सी मिलम हिमनद से, ऑप्शन डी कौसानी के पास से। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पुष्पतोया ताल से। अगला प्रश्न है, देवप्रयाग के बाद पौड़ी के ब्यास घाट के पास गंगा में मिलने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? ऑप्शन ए सरयू नदी, ऑप्शन बी लधिया नदी, ऑप्शन सी नधोर नदी, ऑप्शन डी नयार नदी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी नयार नदी। देवप्रयाग के बाद पौड़ी के ब्यास घाट के पास स्थित फूलचट्टी नामक स्थान पर गंगा में बाईं ओर से नयार नदी मिलती है। ध्यातव्य है कि नयार यानी कि नाद गंगा नदी दो नदियों पूर्वी व पश्चिमी नयार के सतपुली के पास मिलने से बनी है। अगला प्रश्न है, पंच प्रयागों में अंतिम प्रयाग देवप्रयाग है, जहां अलकनंदा मिलती है। ऑप्शन ए भागीरथी सास में, ऑप्शन बी डाक पत्थर में, ऑप्शन सी कालसी में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए भागीरथी सास में। अलकनंदा इसका प्राचीन नाम विष्णु गंगा है। यह चमोली के उत्तरी भाग में स्थित सतोपंथ शिखर के अलकापुरी, बांक, हिमनद और सतोपंथ ताल से होते हुए एक सौ पचानवे किलोमीटर की यात्रा के बाद देवप्रयाग में भागीरथी नदी में मिल जाती है। अलकनंदा नदी जल प्रवाह की दृष्टि से प्रमुख नदी है। इसकी सहायक नदियाँ सरस्वती, ऋषि गंगा व लक्ष्मण गंगा हैं। अगला प्रश्न है, पंच प्रयागों में चतुर्थ प्रयाग रुद्रप्रयाग है, वहाँ अलकनंदा में कौन सी नदी मिली हुई है? ऑप्शन ए नंधौर नदी, ऑप्शन बी लधिया नदी, option C Mandakini, option D Saraswati नदी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मंदाकिनी नदी। मंदाकिनी नदी उत्तराखंड राज्य में बहने वाली एक हिमालयी नदी है। यह अलकनंदा नदी की एक मुख्य उपनदी है जो गंगा नदी की एक स्रोतधार है। इस नदी का उद्गम स्थान केदारनाथ के निकट है। रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी में मिल जाती है। उसके बाद अलकनंदा नदी वहां से बहती हुई देवप्रयाग की ओर बढ़ती है, जहां वह भागीरथी से मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती है। तो अगला प्रश्न है, पंच प्रयाग में तृतीय प्रयाग कौन सा है? Option A Devprayag, option B Karnaprayag, option C Nandprayag, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत गढ़वाल मंडल के चमोली जिले का एक कस्बा है। यह अलकनंदा तथा पिंडर नदियों के संगम पर स्थित है। पिंडर का एक नाम कर्ण भी गंगा भी है, जिसके कारण ही इस तीर्थ संगम का नाम कर्णप्रयाग पड़ा। आटागाड़ इसकी प्रमुख सहायक है। इसकी गति बहुत तेज है। अगला प्रश्न है, पंच प्रयाग में द्वितीय प्रयाग नंद प्रयाग है, जहां अलकनंदा में कौन सी नदी मिलती है? Option A Mandakini, option B Nandakini, option C Bhagirathi, option D Pindar. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी नंदाकिनी। अलकनंदा नदी की एक उपनदियों में से एक उपनदी नंदाकिनी नदी भी है, जो स्वयं गंगा नदी की एक मुख्य सहायक नदी है। इस नदी का मुख नंद प्रयाग में है, जहां इसका संगम अलकनंदा नदी से होता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं।
पश्चिम धौली गंगा की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? Option A Rishi Ganga, option B Ganesh Ganga, option C Kiyogad, option D उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, विष्णु प्रयाग तक किस नदी को विष्णु गंगा नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन ए यमुना को, ऑप्शन बी धौली गंगा को, option C Mandakini, option D Alaknanda. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अलकनंदा। कहा जाता है कि पश्चिमी धौली गंगा का उद्गम स्थल नीति क्षेत्र में स्थित धौलागिरी की कुनगुल श्रेणी है। गणेश गंगा, ऋषि गंगा, गिरथी, कियोगाड़ आदि पश्चिमी धौली गंगा की सहायक नदियां हैं। विष्णु प्रयाग तक अलकनंदा को विष्णु गंगा नाम से भी जाना जाता है। विष्णु प्रयाग से नीचे व नंद प्रयाग से ऊपर अलकनंदा में विरही गंगा, पाताल गंगा व गरुड़ गंगा आदि नदियां मिलती हैं। अगला प्रश्न है, पुराणों में भागीरथी, अलकनंदा, नंदाकिनी व मंदाकिनी आदि नदियों को मिलाकर क्या कहा गया है? ऑप्शन ए पंच सामुद्रिक स्रोत, ऑप्शन बी सप्त सामुद्रिक स्रोत, ऑप्शन सी अष्ट सामुद्रिक स्रोत, ऑप्शन डी नौ सामुद्रिक स्रोत। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सप्त सामुद्रिक स्रोत। पुराणों में भागीरथी, अलकनंदा, धौली, मंदाकिनी, पिंडर व नयार नदियों को मिलाकर सप्त सामुद्रिक स्रोत कहा गया है। राज्य के सबसे पश्चिमी एवं पूर्वी भाग में यमुना एवं काली नदी प्रवाहित होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया? ऑप्शन ए चार नवंबर 2008, ऑप्शन बी चार नवंबर 2007, ऑप्शन सी पाँच अक्टूबर 2008, ऑप्शन डी नौ सितंबर 2008। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए चार नवंबर 2008। चार नवंबर 2008 को डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया। उत्तराखंड में गंगा नदी को गंगा के नाम से देवप्रयाग के बाद जाना जाता है, जबकि गंगोत्री से देवप्रयाग तक इसे भागीरथी के नाम से जाना जाता है। राज्य में गंगा की लंबाई छियानवे किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, देवप्रयाग से राज्य सीमा तक गंगा नदी की लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए दो सौ बावन किलोमीटर, ऑप्शन बी एक सौ पचानवे किलोमीटर, ऑप्शन सी दो सौ पाँच किलोमीटर, ऑप्शन डी छियानवे किलोमीटर। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी छियानवे किलोमीटर। अगला प्रश्न है, गंगोत्री से देवप्रयाग तक गंगा का नाम क्या है? Option A Ganga, option B Bhagirathi, option C Ramganga, option D Yamuna. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी भागीरथी। भागीरथी नदी उत्तरकाशी जिले के सुदूर उत्तर पूर्व में स्थित गंगोत्री कस्बे से 19 किलोमीटर दूर स्थित शिवलिंग शिखर से सटे गंगोत्री हिमनद के गौमुख नामक स्थान से निकलती है। गौमुख से टिहरी डैम तक भागीरथी में छोटी बड़ी 20 से अधिक नदियां मिली हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से सर्वाधिक प्रवाह पथ वाली नदी कौन सी है? Option A Dudhatoli, option B Sharda, option C Kali, option D Bhagirathi. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी काली। काली नदी पिथौरागढ़ के उत्तर में तिब्बत बॉर्डर के पास स्थित जैक्सर श्रेणी के पूर्वी ढाल पर लिपुलेख के पास स्थित कालापानी नाम से निकलती है। स्थानीय भाषा में इसे काला पानी गाड़ या काली गंगा कहा जाता है। यह नदी काकागिरी पर्वत के समानांतर तथा भारत नेपाल का बॉर्डर बनाते हुए बहती है। काला पानी से टनकपुर तक इसकी लंबाई दो सौ बावन किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक जल प्रवाह वाली नदी कौन सी है? Option A Pindar, option B Mandakini, option C Alaknanda, option D Kali. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अलकनंदा। अगला प्रश्न है, टनकपुर के बाद काली नदी का नाम क्या है? Option A Bhilangana, option B Sharda, option C Ramganga, option D Saraswati. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी शारदा। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी रामगंगा, आटागाड़, विनो, पश्चिमी व पूर्वी नयार का उद्गम स्थल कहाँ है? Option A Alaknanda, option B Sharda, option C Akashganga, option D Dudhatoli. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी दूधातोली। दूधातोली उत्तराखंड राज्य के गढ़वाल क्षेत्र में एक पहाड़ी व वन भू क्षेत्र है। यह पौड़ी गढ़वाल जिले से चमोली जिले तक उत्तर दक्षिण दिशा में 25 किलोमीटर के लिए विस्तारित है। चमोली जिले में गैरसैंण इसका एक छोर है। इसकी ऊंचाई 3114 मीटर है, यानी कि 10,217 फीट। दूधातोली को डांडा भी कह सकते हैं, यानी कि दूधातोली डांडा। इसकी लंबाई 25 किलोमीटर है, यानी कि 16 मील। इसकी शब्द उत्पत्ति गढ़वाली भाषा में दूध की तौली से हुई, यानी कि दूध की तौली जो एक बर्तन होता है।
इसकी चौड़ाई 20 किलोमीटर यानी कि 12 मील है। अगला प्रश्न है, राज्य की सर्वाधिक लंबी चार नदियाँ कौन कौन से हैं? Option A Kali, option B Bhagirathi व अलकनंदा, ऑप्शन सी पश्चिमी रामगंगा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। यह सभी राज्य की सर्वाधिक लंबी चार नदियाँ हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड की प्रमुख नदियाँ हैं। Option A Ganga Bhagirathi, option B Yamuna Tons, option C Bhilangana व भागीरथी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मिलते हैं अगली वीडियो में।